बॉलिवुट की किंग खान शारुख खान को बड़े परदे पर देखने के लिए सभी लोग विसबरी से इंतजार कर रहे थे लेकिन शारुख खान ने खुद डिक्लेयर किया था कि वो एक ब्रेक पर है क्योंकि वो अपने करियर की चॉइसेज को एक बर दुबारा से देखकर एनलाइज करना चाहते थे और किसी भी जल्दबाजी में कोई भी गलत फिल्म साइन नहीं करना चाहते थे शारुख खान ने बहुत सोच समझ कर यश्राच फिल्म की पठान को साइन किया और इस फिल्म को डाइरेक कर रहे हैं सिधार्थ आनंद सभी को इंतजार था कि शारुख खान एक बार फिर से फिल्म के सेट पर कब वापस लोटेंगे अब हम आपको बता दे कि शारुख खान को पठान की शूटिंग के लिए यश्राच स्टूडियोस के बाहर स्पॉट किया गया है काफी टाइम से स्पेकूलेशन लगाए जा रहे थे कि जीरो के बाद शारुख खान किस फिल्म से कमबैक कर सकते हैं सोर्सिस का कहना था कि शारुख खान को सिधार तानन की नरेशन इतनी पसंद आई कि वो इस फिल्म को मना नहीं कर पाए आपको बता दे इस फिल्म में शारुख खान की ऑपोजेट अक्टरस दिपिका पादु को नज़र आएंगी और जौन इब्राहिम इस फिल्म में अंटिगनिस्ट का रोल प्ले करते नज़र आएंगे